Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Chitra and today we are going to learn past indefinite tense. Past indefinite tense क्या होता है, हम इसे कब यूज़ करते हैं, Past indefinite tense में सेंटेंस की structure क्या होती है, इन सभी पॉइंट्स पर आज की वीडियो में फोकस करेंगे। तो टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड लेटेस्ट वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए। तो टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सो, आज का टॉपिक है past indefinite tense. So guys देखते हैं कि Past indefinite tense को हम कब यूज़ करते हैं। The past indefinite tense is used to express the action that happened in the past. Past indefinite tense का यूज़ हम तब करते हैं जब कोई एक्शन पास्ट टाइम में होता है। मीन्स पास्ट टाइम में जब कोई एक्शन फिनिश हो जाता है, ओवर हो जाता है, तो उसको बताने के लिए हम Past indefinite tense को यूज़ करते हैं। Past indefinite tense में जो एक्शन हम बताते हैं वो एक्शन कोई हैबिट भी हो सकता है, means habitual action. Past time की हैबिट्स को बताने के लिए भी हम Past indefinite tense को यूज़ कर सकते हैं। examples देख लेते हैं। My brother worked on this project. मेरे भाई ने इस प्रोजेक्ट पर कार्य किया। इस Tense में हम पास्ट फॉर्म को यूज़ करते हैं। वर्कड जो कि वर्क की पास्ट फॉर्म है उसको इस सेंटेंस में यूज़ किया गया है। ये सेंटेंस Past indefinite tense में है क्योंकि ये यहाँ पर हमें पास्ट के एक्शन के बारे में बता रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। That girl sang a sweet song yesterday. उस लड़की ने कल एक मधुर गीत गाया। यहाँ पर यस्टरडे का यूज़ हुआ है और साथ ही Verb की सेकंड फॉर्म का यूज़ किया गया है। सेंग जो कि सिंग की पास्ट फॉर्म है उसको यहाँ पर यूज़ किया गया है ये बताने के लिए कि यहाँ पर गीत को गाने का कार्य पास्ट टाइम में किया गया। तो पास्ट टाइम को बताने के लिए यहाँ पर Past indefinite tense का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। It rained heavily today. आज ज़ोर से बारिश हुई। टुडे में तीनों ही Tense आ जाते हैं, पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। अभी का जो टाइम है वो प्रेजेंट है, अब से पहले का टाइम पास्ट और अब के बाद का टाइम फ्यूचर में आता है। तो इट रेन्ड हैवीली टुडे, आज ज़ोर से बारिश हुई मीन्स अब से पहले, अभी जो प्रेजेंट टाइम है उससे पहले की यहाँ पर बात हो रही है, पास्ट टाइम की बात हो रही है, इसलिए यहाँ पर रेन्ड पास्ट फॉर्म को यूज़ किया गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। He woke up at five A M. वह सुबह पाँच बजे उठा। तो यहाँ पर वोक जो कि पास्ट फॉर्म है उसको यहाँ पर यूज़ किया गया है और यहाँ पर पास्ट का एक एग्जैक्ट टाइम बताकर यहाँ पर Past indefinite tense को बनाया गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। They played hockey. वे हॉकी खेलते थे या उन्होंने हॉकी खेला।
तो यहाँ पर पास्ट में खेला, पास्ट के टाइम की बात हो रही है, इसीलिए Verb की पास्ट फॉर्म को यूज़ किया गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। I met my friend after a long time. A long time, यहाँ पर इस एक्सप्रेशन को यूज़ किया गया है। I met my friend after a long time, मैं अपने मित्र से एक लंबे समय बाद मिला। यहाँ पर मिलने का कार्य किया गया पास्ट टाइम में, इसीलिए यहाँ पर मीट की पास्ट फॉर्म मैट को यूज़ किया गया है। तो यहाँ पर ये एक्शन भी पास्ट टाइम में किया गया है, ये कार्य भी पास्ट टाइम में हुआ है, इसीलिए यहाँ पर Past Indefinite Tense को यूज़ किया गया है, उसी के अकॉर्डिंग Verb को यूज़ किया गया है। अब देखते हैं हैबिचुअल एक्शन बताने के लिए हम कब Past Indefinite Tense को यूज़ करते हैं। For example, he use to work eight hours daily, वह प्रतिदिन आठ घंटे काम किया करता था। या फिर हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, he worked eight hours daily, वह प्रतिदिन आठ घंटे काम करता था। दोनों के हिंदी मीनिंग में थोड़ा सा डिफरेंस है। He use to work eight hours daily, इसको हम हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं वह प्रतिदिन आठ घंटे काम किया करता था। And he worked eight hours daily, इसको हम हिंदी में ऐसे ट्रांसलेट करते हैं वह प्रतिदिन आठ घंटे काम करता था। ये दोनों ही हैबिट को बता रहे हैं क्योंकि यहाँ पर डेली वर्ड यूज़ हुआ है, मीन्स पास्ट में कोई कार्य प्रतिदिन किया जाता है, तो प्रतिदिन जब कोई कार्य किया जाता है तो वो हैबिचुअल एक्शन में आता है। तो यहाँ पर हैबिट बताई जा रही है कि हैबिचुअल एक्शन यहाँ पर बताया जा रहा है कि काम को प्रतिदिन किया जाता था। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, my grandfather use to read the newspaper daily, मेरे दादाजी प्रतिदिन न्यूज़पेपर पढ़ा करते थे। या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, my grandfather read the newspaper daily, मेरे दादाजी ने प्रतिदिन न्यूज़पेपर को पढ़ा, या मेरे दादाजी प्रतिदिन न्यूज़पेपर को पढ़ते थे। दोनों सेंटेंस का मीनिंग सेम है। तो यहाँ पर भी एक हैबिट के बारे में बताया जा रहा है, एक रेगुलर होने वाले एक्शन को बताया जा रहा है कि पास्ट टाइम पीरियड में एक एक्शन जो है वो प्रतिदिन किया जाता था। तो इस तरह से हम Past Tense का यूज़ करते हैं। Past Tense का यूज़ हम तब भी कर सकते हैं जब हम एक सेंटेंस में एक से ज़्यादा Verb को यूज़ करते हैं, मीन्स एक से ज़्यादा एक्शन को बताने के लिए भी हम Past Tense का यूज़ करते हैं। She went to the market and bought some books. यहाँ पर दो एक्शन हुए हैं। She went to the market, वह मार्केट गई, एंड बॉट सम बुक्स, और उसने कुछ बुक्स खरीदी। यहाँ पर दो Verb हैं, वेंट जो कि गो की पास्ट फॉर्म है एंड बॉट जो कि बाई की पास्ट फॉर्म है। इन दोनों को इस सेंटेंस में यूज़ किया गया है, Past Indefinite Tense का यहाँ पर यूज़ किया गया है। तो ये सेंटेंस हमें यहाँ पर बता रहा है कि हम एक सेंटेंस में एक से ज़्यादा एक्शन को भी बता सकते हैं।
कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस में भी हम Past Indefinite Tense को यूज़ करते हैं। For example, when he was 11 he played cricket every day. जब वह 11 वर्ष का था वह प्रतिदिन क्रिकेट खेलता था। या फिर हम ये भी कह सकते हैं he used to play cricket every day, वह प्रतिदिन क्रिकेट खेला करता था। तो यहाँ पर हैबिट को बताया जा रहा है कि जब वह 11 वर्ष का था तो वह प्रतिदिन क्रिकेट खेलता था। यहाँ पर ही वॉज 11, वॉज जो कि बी की पास्ट फॉर्म है उसको यहाँ पर यूज़ किया गया है। ये सेंटेंस भी Simple past tense में है। लिंकिंग Verb को यहाँ पर यूज़ किया गया है। लिंकिंग Verb को यूज़ करके भी हम Simple past tense बनाते हैं। गाइस, लिंकिंग Verb पर चैनल पर एक वीडियो है, अगर आप नहीं जानते कि लिंकिंग वर्ब्स क्या होती हैं तो आप उस वीडियो को देख सकते हो, लिंकिंग Verb को डिटेल में भी जान सकते हो। तो लिंकिंग Verb का यूज़ करके यहाँ पर Simple past tense को बनाया गया है। लिंकिंग Verb का यूज़ करके भी हम Past Tense बनाते हैं। कैसे बनाते हैं उसको हम आने वाली वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पर ही वॉज 11, यहाँ पर लिंकिंग Verb का यूज़ करके सेंटेंस बनाया। ही प्लेड क्रिकेट, यहाँ पर पास्ट फॉर्म को यूज़ करके मीन्स Verb की सेकेंड फॉर्म को यूज़ करके सेंटेंस बनाया गया। और ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है कि जब वह 11 वर्ष का था तो वह प्रतिदिन क्रिकेट खेला करता था या प्रतिदिन क्रिकेट खेलता था। तो यहाँ पर हैबिट को भी बताया जा रहा है। देखते हैं कि Past Indefinite Tense में सेंटेंस की structure क्या होती है। जैसा कि हम जानते हैं कि English में सेंटेंस की बेसिक structure होती है subject, then verb and then object. इसी के बेसिस पर आज हम Past Indefinite Tense की structure को बनाने वाले हैं। Past Indefinite Tense में हम Verb की सेकंड फॉर्म को यूज़ करते हैं, मीन्स Verb की पास्ट फॉर्म को यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि असर्टिव सेंटेंस की structure क्या होती है। जैसा कि हम जानते हैं कि असर्टिव सेंटेंस दो तरह के होते हैं, affirmative sentence and negative sentence. Affirmative sentence जिसको हम पॉजिटिव सेंटेंस भी कहते हैं। पॉजिटिव सेंटेंस में सेंटेंस की structure होती है सब्जेक्ट, देन Verb की second form and then object. यही एक ऐसा Tense होता है जिसमें हम Verb की सेकंड फॉर्म को यूज़ करते हैं और मेनली इसके अफर्मेटिव सेंटेंसेस में ही हम Verb की सेकंड फॉर्म का यूज़ करते हैं। अब देखते हैं कि निगेटिव सेंटेंस की structure क्या होती है। गाइस, जैसे कि हम जानते हैं कि नेगेटिव सेंटेंस में हम नॉट को यूज़ करते हैं और नॉट का यूज़ हम हमेशा एक हेल्पिंग Verb के साथ करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास कोई हेल्पिंग Verb नहीं है, अफर्मेटिव सेंटेंस में हमने कोई हेल्पिंग Verb को यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ पर हम कौन सी हेल्पिंग Verb को यूज़ करेंगे? Present Indefinite Tense में हमने Verb की फर्स्ट फॉर्म को यूज़ किया और Past Indefinite Tense में Verb की सेकंड फॉर्म को यूज़ करते हैं। Present Indefinite Tense के नेगेटिव सेंटेंसेस में डू डज का यूज़ किया जाता है और Past इंडेफिनिट के नेगेटिव सेंटेंसेस में डू डज की पास्ट फॉर्म को यूज़ किया जाता है, मीन्स डिड का यूज़ किया जाता है। यहाँ पर डिड को as a helping Verb use किया जाता है।
तो निगेटिव सेंटेंस की structure होती है subject, then did not, then verb की first form and then object. यहाँ पर अफर्मेटिव सेंटेंस में हम Verb की सेकंड फॉर्म को यूज़ करेंगे, लेकिन नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में हम Verb की फर्स्ट फॉर्म को यूज़ करेंगे, मीन्स बेस फॉर्म को यूज़ करेंगे। उसका रीज़न ये है कि हम यहाँ पर डिड में पहले ही पास्ट फॉर्म को यूज़ कर चुके हैं और हम दो पास्ट फॉर्म को एक साथ नहीं रखते हैं, तो यहाँ पर डिड के साथ हम Verb की फर्स्ट फॉर्म को यूज़ करेंगे। तो निगेटिव सेंटेंस की structure है subject, then did not, then verb की first form and then object. अब देखते हैं कि इंटरोगेटिव सेंटेंस की structure क्या होती है। जैसे कि हम जानते हैं कि इंटरोगेटिव सेंटेंस दो तरह के होते हैं, यस और no answer type question and second W H type question. Yes और नो आंसर टाइप क्वेश्चन वो क्वेश्चन होते हैं जिनका आंसर हमें हमेशा यस और नो में मिलता है। ये सेंटेंस हेल्पिंग Verb से स्टार्ट होते हैं और हिंदी मीनिंग में ये सेंटेंस क्या से स्टार्ट होते हैं। तो देखते हैं कि यस और नो आंसर टाइप क्वेश्चंस कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले यूज़ करेंगे डिड का, देन सब्जेक्ट, देन अगर सेंटेंस में नॉट है तो नॉट का यूज़ करेंगे, देन Verb की first form and then object, और उसके बाद क्वेश्चन मार्क का यूज़ करेंगे। डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चंस बनाने के लिए हम क्वेश्चन वर्ड का यूज़ करते हैं और हिंदी ट्रांसलेशन में इस क्वेश्चन वर्ड का मीनिंग सेंटेंस के बीच में आता है, इसका आंसर हमें कुछ डिटेल में मिलता है। तो देखते हैं कि डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चंस कैसे बनते हैं। डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चंस बनाने के लिए सबसे पहले यूज़ करेंगे क्वेश्चन वर्ड और बाकी structure सेम रहेगी। तो सबसे पहले यूज़ होगा क्वेश्चन वर्ड का, then did, then subject, then अगर सेंटेंस में नॉट है तो नॉट का यूज़ करेंगे, देन Verb की first form and then object, उसके बाद क्वेश्चन मार्क का यूज़ करेंगे। तो इस तरह से Past Indefinite Tense का सेंटेंस बनाते हैं। देखते हैं इसमें कौन-कौन से टाइम एक्सप्रेशंस को हम यूज़ करते हैं। Yesterday, the day before yesterday, ago, a long time ago, last night, last week, last month, last year. कोई ईयर यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल 1990, 1995, 2015, तो इस तरह से कोई ईयर हम यूज़ कर सकते हैं। In the past, every day, daily, ये टाइम एक्सप्रेशन हम इस Tense में यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल से देख लेते हैं। ही हेल्प्ड मी, उसने मेरी सहायता की। यहाँ पर पास्ट की बात हो रही है। यहाँ पर Verb की सेकेंड फॉर्म को यूज़ किया गया है पास्ट को बताने के लिए। उसने मेरी सहायता की मीन्स पास्ट टाइम में सहायता की। इस सेंटेंस को हम निगेटिव में बनाएंगे तो हम इसे इस तरह से बनाएंगे, ही डिडंट हेल्प मी या he did not help me, उसने मेरी सहायता नहीं की। हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं कि उसने मेरी सहायता कभी नहीं की, ही नेवर हेल्प्ड मी।
नेवर से भी निगेटिव सेंटेंस बनते हैं, बट गाइज इसमें इस बात पर ध्यान देना है कि डिड नॉट के साथ हम Verb की फर्स्ट फॉर्म को यूज़ करेंगे एंड नेवर के साथ हम Verb की सेकंड फॉर्म को यूज़ करेंगे। इस सेंटेंस को यदि हमें इंटेरोगेटिव बनाना हो तो हम इसको इस तरह से बनाएंगे, डिड ही हेल्प मी, क्या उसने मेरी सहायता की। डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन बनाने के लिए हम इसको इस तरह से भी बना सकते हैं, when did he help me, उसने मेरी सहायता कब की। तो इस तरह से हम बनाते हैं सेंटेंस। नेक्स्ट एग्जाम्पल ले लेते हैं, ही स्पोक द ट्रुथ, उसने सच बोला। यहाँ पर स्पीक की पास्ट फॉर्म को यूज़ किया गया है और यहाँ पर पास्ट की बात हो रही है। इसको यदि हम निगेटिव में बनाएं तो हम इसको इस तरह से बनाएंगे, he did not speak the truth या he didn't speak the truth. तो डिड नॉट के साथ Verb की फर्स्ट फॉर्म को यूज़ किया गया है। या फिर हम इसमें नेवर को भी यूज़ कर सकते हैं, he never spoke the truth, उसने सत्य नहीं बोला या उसने सत्य कभी नहीं बोला। इसको यदि हम इंटेरोगेटिव में बनाएं तो हम इसको इस तरह से बनाएंगे, did he speak the truth, क्या उसने सत्य बोला। या फिर हम इसको डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड यूज़ करके भी बना सकते हैं, why did he speak the truth, उसने सत्य क्यों बोला। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, I worked in this department, मैंने इस डिपार्टमेंट में कार्य किया। यहाँ पर वर्कड Verb को यूज़ किया गया है जो कि वर्क की पास्ट फॉर्म है, तो यहाँ पर पास्ट की बात हो रही है। इसको हम नेगेटिव में बनाएं तो हम इसको इस तरह से बनाएंगे, I didn't work in this department, मैंने इस डिपार्टमेंट में कार्य नहीं किया। या फिर हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं, I never worked in this department, मैंने इस डिपार्टमेंट में कार्य कभी नहीं किया। इसको हम इंटेरोगेटिव में बनाएंगे तो इस तरह से बना सकते हैं, did I work in this department, क्या मैंने इस डिपार्टमेंट में कार्य किया। और डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड यूज़ करके हम इसको इस तरह से भी बना सकते हैं, when did I work in this department, मैंने इस डिपार्टमेंट में कब काम किया। तो गाइज इस तरह से हम Past Indefinite Tense के सेंटेंस बनाते हैं। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस भी हम Past Indefinite Tense में बनाते हैं। For example, my sister studied Spanish when she was young, मेरी सिस्टर ने स्पेनिश का अध्ययन किया जब वह यंग थी। यहाँ पर स्टडीड जो कि स्टडी की पास्ट फॉर्म है, यहाँ पर यूज़ की गई है, शी वॉज यंग। ये सेंटेंस भी Simple past Tense में है। यहाँ पर लिंकिंग Verb के साथ इसको बनाया गया है। गाइस Simple past Tense में हम लिंकिंग Verb को भी यूज़ करते हैं, मीन्स बी की पास्ट फॉर्म का यूज़ करके भी हम सेंटेंस को बनाते हैं। इस तरह के सेंटेंस कैसे बनते हैं हम आगे की वीडियो में देखेंगे। यहाँ पर Past Indefinite Tense को यूज़ किया गया, Verb की सेकंड फॉर्म को यूज़ किया गया और साथ ही लिंकिंग Verb को भी यूज़ किया गया है।
सो गाइस, ये था Past Indefinite Tense पर आज का वीडियो कि Past Indefinite Tense क्या होता है, हम इसे कब यूज़ करते हैं, इसमें सेंटेंस की structure क्या होती है। आई होप कि आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।